क्या आप कॉस्मेटिक शॉप या फिर कॉस्मेटिक शोरूम चलाते हैं, रन करते हैं, तो वहाँ पे आपको कैसे अकाउंटिंग को मेंटेन करना है, ये मैं आपको आज के इस वीडियो में बताने वाली हूँ। इसके लिए मैंने कमेंट्स भी रिसीव किया था, सर को मैं thanks करना चाहती हूँ कमेंट्स करने के लिए। और आज के इस वीडियो में हम यही देखने वाले हैं। नमस्ते दोस्तों, मैं Suman sharma आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Suman education hub में। आज के इस वीडियो में हम पूरा प्रोसेस देखने वाले हैं। अगर आप कॉस्मेटिक शॉप रन करते हैं, आप कॉस्मेटिक शोरूम में आप रन करते हैं, वहाँ पे आपको कैसे अकाउंटिंग मेंटेन करनी है, ये सारी चीज़ें हम आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एंड आगे बढ़ने से पहले आप सभी लोग के साथ में शेयर करना चाहती हूँ, मैंने एक और चैनल क्रिएट किया हुआ है इंग्लिश लैंग्वेज में, तो प्लीज़ उस चैनल को भी सपोर्ट कीजिए सो that वो चैनल भी ग्रो हो सके एंड मैं अकाउंटिंग का वर्क मैक्सिमम लोगों तक रीच हो सके हम एंड मैक्सिमम लोगों को हम सिखा सकें। एंड बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा, इससे इन फ्यूचर जो भी वीडियोस मैं अपलोड करूंगी उसकी नोटिफिकेशन आपको साथ के साथ मिलती रहेगी एंड आप मेरी किसी भी वीडियोस को मिस नहीं कर पाएंगे। तो चलिए आज का वीडियो जो है वो स्टार्ट कर लेते हैं, cosmetic accounting in Tally Prime.
Tally Prime को ओपन कर लिया है हमने। सबसे पहले हम कंपनी क्रिएट करेंगे, तो click on create company and यहाँ से जो भी आपके शॉप का या फिर कॉस्मेटिक शोरूम का नेम है, रजिस्टर्ड नेम, वो आप कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे हमें जो कंपनी है उसका एड्रेस फिल कर लेना है। उसके बाद आपको स्टेट सेलेक्ट कर लेना है कि आपकी कंपनी किस स्टेट से रजिस्टर्ड है। Pin code number, telephone number, mobile number, fax number, email ID, website, सारी इंफॉर्मेशन कंपनी की फिल कर लीजिए। एंड यहाँ पे अगर आप 2023 में कंपनी ओपन कर रहे हैं तो फर्स्ट अप्रैल 23 कर लीजिए। यहाँ आप देखेंगे कंपनी क्रिएटेड सक्सेसफुली का ऑप्शन आपको शो हो रहा है। अब यहाँ पे हमें टैक्स कॉन्फ़िगरेशन करना है, तो टैक्सेशन ऑप्शन में पहले ऑप्शन को यस कर लीजिए। यहाँ जीएसटी डिटेल सारी आपको फिल करनी है कि क्या आपका जीएसटी नंबर है, सारा कुछ फिल करके इसको सेव कर लीजिए। तो कंपनी यहाँ पे सक्सेसफुली क्रिएट हो चुकी है। अब यहाँ पे सबसे पहले हम एंट्री करेंगे परचेस की, जहाँ पे कि हम अपने सप्लायर से परचेस करेंगे कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स। तो गेटवे ऑफ टैली से आपको we press करना है। राइट हैंड साइड से हम परचेस वाला वाउचर सेलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद हम यहाँ पे आइटम परचेस करने वाले हैं, इसीलिए आपको चेंज मोड पे क्लिक करके आइटम वाला जो ऑप्शन है उसको सेलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ आपको सबसे पहले सप्लायर का इनवॉइस नंबर फिल करना है, जो भी आपके सप्लायर का इनवॉइस नंबर है और जिस भी डेट में इनवॉइस है वो एफ टू प्रेस करके डेट भी चेंज कर लीजिए। पार्टी अकाउंट नेम, तो यहाँ पे अगर आपके पास क्रिएटेड है तो सेलेक्ट कर लीजिए। न्यू क्रिएट करना है तो ऑल्ट सी प्रेस करके मैं यहाँ पे अपने सप्लायर का लेजर क्रिएट कर ले रही हूँ, शिव कॉस्मेटिक कंपनी।
इसका जो ग्रुप हम सेलेक्ट करेंगे वो करेंगे sundry creditors. Maintain balances bill by bill हम यस कर लेंगे। पार्टी का जो एड्रेस है वो आपको यहाँ पे फिल कर लेना है डिटेल में। पार्टी का जो स्टेट है वो सेलेक्ट कर लीजिए और जो जीएसटी नंबर है तो पार्टी की सारी इंफॉर्मेशन फिल करके इस लेजर को आपको सेव कर लेना है। उसके बाद देखिए परचेज लेजर, तो ऑल्ट सी हम प्रेस करेंगे। यहाँ से हमें एक और लेजर की रिक्वायरमेंट है, परचेज अकाउंट। अंडर ग्रुप होगा परचेज अकाउंट्स, जीएसटी इसके ऊपर एप्लीकेबल होगा, तो यहाँ से जीएसटी एप्लीकेबल वाला ऑप्शन आप सेलेक्ट कर लीजिए। सेट ऑल्टर जीएसटी में नो रखना है, टाइप ऑफ सप्लाई में गुड्स एंड सेव कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे जो भी आप कॉस्मेटिक प्रोडक्ट सेलेक्ट करना चाहते हैं, जो परचेस करेंगे, ऑल्ट सी प्रेस करके उन सारे कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स के लेजर को आपको यहाँ पे क्रिएट कर लेना है। सब-, सबसे पहले हम क्रिएट कर लेते हैं लिपस्टिक। ब्रैकेट में मैंने एबीसी कंपनी किया है। आप सभी को पता है कि लिपस्टिक के काफ़ी सारे ब्रांड्स हैं, काफ़ी सारी कंपनीज़ हैं, तो ब्रैकेट में आप चाहें तो उस कंपनी, उस ब्रांड का नेम भी यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। ऑल्ट सी प्रेस करके हम यहाँ पे काफ़ी सारे ब्रांड्स के कंपनी के करने वाले हैं, तो एक ग्रुप बना लेते हैं लिपस्टिक नाम से। तो इन सारे ब्रांड्स एंड कंपनी को जो है हम इसी के अंडर में क्रिएट करेंगे। तो हर कॉस्मेटिक आइटम के लिए हमें ग्रुप क्रिएट कर लेना है, जिससे कि हमें उन सारे, अ, ब्रांड वाइज, कंपनी वाइज उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट को हम उसी में रख सकें। ऑल्ट सी प्रेस करके पीसेस का जो यूनिट है वो हम क्रिएट कर लेंगे। कैसे क्रिएट करना है आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे ऑल्टरनेट यूनिट में नॉट एप्लीकेबल कर लीजिए। जीएसटी इसके ऊपर एप्लीकेबल होगा। सेट ऑल्टर जीएसटी में यस करके इस प्रोडक्ट का जो एचएसएन कोड है वो फिल कर लीजिए। टैक्सेबिलिटी में टैक्सेबल एंड लिपस्टिक के ऊपर 18% टैक्स है, जीएसटी रेट है, तो 18% अप्लाई करके इसको सेव कर लीजिए। यहाँ भी डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर सकते हैं, लिपस्टिक का कलर मेंशन कर सकते हैं कि किस कलर की लिपस्टिक है, तो डिस्क्रिप्शन को आप यूज़ कर सकते हैं या फिर स्किप भी कर सकते हैं। क्वांटिटी लेट्स टेकन, हम 100 क्वांटिटी परचेस कर रहे हैं at the rate of 1000 rate से, तो जो भी रेट एंड क्वांटिटी है वो आप अपने अकॉर्डिंग फील कर सकते हैं। ऑल्ट सी प्रेस करके नेक्स्ट जो है फाउंडेशन क्रीम का मैं क्रिएट कर लेती हूँ। ब्रैकेट में आप इस तरीके से कंपनी या फिर ब्रांड का नेम मेंशन कर सकते हैं। यहीं से हम ऑल्ट सी प्रेस करके इस प्रोडक्ट के लिए ग्रुप क्रिएट कर लेते हैं। तो शेड वाइज जो भी हम अलग-अलग टाइप के अलग-अलग ब्रांड के जो भी हम, अ, फाउंडेशन को परचेस करेंगे इसी ग्रुप के अंडर में परचेस करेंगे, इसलिए मैंने ग्रुप क्रिएट किया है। यूनिट में आप नंबर भी ले सकते हैं, पीसेस भी ले सकते हैं। इसका जो एचएसएन कोड है वो फिल कर लीजिए, टैक्सेबिलिटी में टैक्सेबल, और इसके ऊपर 18% टैक्स रेट है तो 18% टैक्स रेट अप्लाई करते हुए इसको आपको सेव कर लेना है। फाउंडेशन क्रीम जो है वो डिस्क्रिप्शन में शेड नंबर आप मेंशन कर सकते हैं। फाउंडेशन में शेड्स आते हैं तो जिस भी शेड का आप परचेस कर रहे हैं तो शेड नंबर भी आप मेंशन कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे जो क्वांटिटी है और जिस भी रेट से आप परचेस करेंगे, तो हम यहाँ पे 5 quantity at the rate of 2000 rate से परचेस कर रहे हैं। ऑल्ट सी प्रेस करके नेक्स्ट स्टॉक को हम क्रिएट कर लेते हैं। नेक्स्ट हम क्रिएट कर रहे हैं काजल। ब्रैकेट में आप काजल भी बहुत सारी कंपनीज, बहुत सारे ब्रांड्स होते हैं, तो ब्रैकेट में आप मेंशन कर सकते हैं। मैंने किसी भी ब्रांड को यहाँ पे मेंशन नहीं किया है। काजल का हम ग्रुप भी क्रिएट कर लेंगे। ऑल्ट सी प्रेस करके स्क्रीन पे आप देख सकते हैं मैंने कैसे क्रिएट किया है। जीएसटी इसके ऊपर एप्लीकेबल होगा। जीएसटी डिटेल में इसका जो एचएसएन कोड है वो फिल कर लीजिए। टैक्सिबिलिटी में टैक्सेबल और 18% टैक्स रेट अप्लाई करते हुए इसको आपको सेव कर लेना है। अब यहाँ पे काजल है तो देखिए काजल ग्रीन कलर में, ब्लू कलर में, रेड कलर में कलर वाइज आता है। तो जिस भी कलर का आप परचेज़ कर रहे हैं आप चाहें तो डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर सकते हैं। हम यहाँ पे 100 पीसेस परचेस कर रहे हैं at the rate of 100 rupees से। इस तरीके से रेट एंड क्वांटिटी आप फील कर सकते हैं। उसके बाद जितने भी प्रोडक्ट आपको क्रिएट करना है ऑल्ट सी प्रेस करके आप सारे प्रोडक्ट को वन बाय वन क्रिएट कर सकते हैं। अब यहाँ पे मैं क्रिएट कर रही हूँ face powder. Alt C press करके इसका हम पाउडर का जो ग्रुप है वो क्रिएट कर लेते हैं, सो that अलग-अलग, अ, कंपनी के ब्रांड के जो पाउडर हैं हम उसी में क्रिएट कर सकें। H S N code fill कर लीजिए। टैक्सेबल में टैक्सेबिलिटी और इसके ऊपर 18% टैक्स रेट अप्लाई करते हुए इसको आपको सेव कर लेना है। डिस्क्रिप्शन में आप जिस भी कंपनी का जो भी फ्लेवर है वो मेंशन कर सकते हैं। क्वांटिटी में सपोज कीजिए हम 100 क्वांटिटी परचेज कर रहे हैं at the rate of 200 rate से। ऑल्ट सी प्रेस करेंगे और हम यहाँ पे हेयर ऑयल परचेज कर रहे हैं। ब्रैकेट में आप ब्रांड एंड कंपनी का नेम मेंशन कर सकते हैं। ऑल्ट सी प्रेस करके ग्रुप यहीं से हम क्रिएट कर लेंगे ऑयल का। पीसेस में लेना है, नंबर में लेना है, बॉक्सेस में लेना है, unit as per your requirement आप यहाँ फिल कर सकते हैं। एच एस एन फिल कर लीजिए। टैक्सेबिलिटी में taxable 18% टैक्स रेट अप्लाई करते हुए इसको हम सेव कर लेंगे। और उसके बाद ऑयल की जो क्वांटिटी है वो क्वांटिटी आप मेंशन कर लीजिए। किस रेट से आप परचेज कर रहे हैं वो रेट आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। तो इस तरीके से वन बाय वन आप सारे प्रोडक्ट्स को सेल कर, परचेज कर सकते हैं, सेट कर सकते हैं। कैसे क्रिएट करना है मैंने आपको शो किया है। अब चलिए टैक्सेशन का लेजर क्रिएट कर लेते हैं ऑल्ट सी प्रेस करके। तो देखिए कॉमन लेजर अगर आप चाहें तो C G S T, H G S T create कर सकते हैं, जिसको कि हम सेल एंड दोनों परचेज दोनों में यूज़ करेंगे। अगर आप, अगर आप क्रिएट करना चाहते हैं output C G S T, input C G S T, तो इस तरीके से भी आप क्रिएट कर सकते हैं। तो चलिए इनपुट सी जी एस टी हम क्रिएट कर लेते हैं under duties and taxes, G S T and central tax. उसके बाद हम ऑल्ट सी प्रेस कर लेते हैं, इनपुट एस जी एस टी का लेजर क्रिएट करेंगे under duties and taxes, G S T and state tax and save कर लीजिए। इस तरीके से जो कॉस्मेटिक हमने परचेस किया है अपने सप्लायर्स का वो कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ हमने परचेस कर लिया है। अगर आप जीएसटी टैक्स एनालिसिस करना चाहते हैं तो राइट हैंड साइड से रिलेटेड रिपोर्ट्स पे क्लिक कीजिए, जीएसटी डिटेल्स पे क्लिक कीजिए। राइट हैंड साइड पे छोटा सा एरो एंड डिटेल पे क्लिक करेंगे तो इस तरीके से आप जीएसटी टैक्स एनालिसिस भी कर सकते हैं। प्रिंट पे क्लिक कीजिए, करेंट पे, प्रीव्यू पे एंड एफ फोर प्रेस कीजिए। इस तरीके से आप अपने परचेज इनवॉइस का प्रिंट प्रीव्यू देख सकते हैं। तो हमने यहाँ पे परचेस कर लिया है। अब मैं आपको शो करती हूँ। अब हम सेल करेंगे। देखिए हम जब सेल करते हैं तो कैश में भी सेल करते हैं। कोई कस्टमर होते हैं जो अनरजिस्टर्ड होते हैं तो वो उन कस्टमर को भी हम सेल करते हैं और रजिस्टर्ड कस्टमर भी होते हैं। तो कैश में कैसे हमें सेल करना है, सेल्स वाउचर सेलेक्ट कर लीजिए, एफ टू प्रेस करके आपको डेट चेंज कर लेना है एंड यहाँ पे कैश का ledger already by default Tally Prime में होता है, तो कैश का लेजर हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। ऑल्ट सी प्रेस करके हमें सेल्स अकाउंट का लेजर क्रिएट करना है, तो यहीं से ऑल्ट सी प्रेस कर लीजिए। सेल्स अकाउंट का लेजर हम क्रिएट करेंगे अंडर सेल्स अकाउंट के, जीएसटी इसके ऊपर एप्लीकेबल होगा। उसके बाद नो कर लीजिए एंड then goods वाला ऑप्शन आपको सेलेक्ट कर लेना है एंड इसको हम सेव कर लेंगे। अब उसके बाद जो भी प्रोडक्ट आप सेल कर रहे हैं, जो भी आपसे कस्टमर बाय करता है, तो उस प्रोडक्ट को आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है और परचेज रेट में जो भी आप मार्जिन ऐड करना चाहते हैं, five percent, ten percent, twenty percent, उस मार्जिन को ऐड करके यहाँ पे आप सेल कर लीजिए। तो हम यहाँ पे हेयर ऑयल सेल कर रहे हैं two quantity at the rate of two hundred pieces से। ऑल्ट सी प्रेस करके output C G S T taxation वाला लेजर हम क्रिएट कर लेंगे under group duties and taxes, then GST and central tax. इसी तरीके से आउटपुट एस जी एस टी का लेजर ऑल्ट सी प्रेस करके क्रिएट करना है आपको। Output S G S T under duties and taxes, GST and state tax. इस तरीके से कैश में आपका जो इनवॉइस है वो रेडी हो चुका है। अब इसके बाद जैसे कि आप बी टू बी सेल करेंगे, जो रजिस्टर्ड पर्सन है उसको आप सेल करते हैं, तो उसके लिए आपको डेट चेंज कर लेना है और यहीं से ऑल्ट सी प्रेस करके आप अपने बायर्स का लेजर क्रिएट कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं क्रिएट कर लेती हूँ सुमन कॉस्मेटिक कंपनी हमारे बायर हैं। अंडर जो ग्रुप क्रिएट करना है आपको यहाँ पे हम सेलेक्ट कर लेंगे sundry debtors. Maintain balances bill by bill yes कर लीजिए। पार्टी का एड्रेस, स्टेट, जीएसटी नंबर, सारी इन्फॉर्मेशन फिल करके इसको सेव कर लीजिए। अब उसके बाद हमने सारी इन्फॉर्मेशन फिल कर ली है। सेल्स अकाउंट में हमें सेल्स अकाउंट सेलेक्ट करना है।
अब जो भी प्रोडक्ट आप यहाँ पे सेल करेंगे वन बाय वन सारे प्रोडक्ट को, क्वांटिटी को, रेट को आपको सेलेक्ट कर लेते जाना है। तो यहाँ पे मैं लिपस्टिक सेल कर रही हूँ, क्वांटिटी हम यहाँ पे सेवेंटी पीसेस सेल कर रहे हैं। एट द रेट ऑफ जो भी आपका परचेजिंग रेट है उससे प्लस करके जो भी मार्जिन आप रखना चाहते हैं, तो एट द रेट ऑफ हम वन थाउजेंड रुपीज़ से सेल कर रहे हैं। उसके बाद यहाँ पे फाउंडेशन क्रीम सेल कर रहे हैं, फोर पीसेस कर रहे हैं at the rate of five hundred. तो जो भी रेट है वो रेट और क्वांटिटी आप फिल कर सकते हैं। काजल हम सेल कर रहे हैं five pieces one hundred fifty rate के अकॉर्डिंग। और उसके बाद हम कर रहे हैं यहाँ पे फेस पाउडर जो है, आप क्वांटिटी यहाँ पे साथ में देखेंगे तो आपको अवेलेबल क्वांटिटी शो होगी। इस तरीके से वन बाय वन सारे प्रोडक्ट को आप सेलेक्ट कर सकते हैं जो भी प्रोडक्ट आप सेल कर रहे हैं। उसके बाद हमें इसके ऊपर टैक्स अप्लाई करना है। तो टैक्स का लेजर कैसे क्रिएट करना है मैंने अर्लियर आपको बता दिया है, उस तरीके से आप क्रिएट कर सकते हैं। तो लोकल में हम सेल कर रहे हैं, output C G S T S G S T apply कर लेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे रिलेटेड रिपोर्ट्स पे क्लिक करके जीएसटी टैक्स एनालिसिस करना चाहते हैं तो आप इस तरीके से डिटेल्स पे क्लिक करके कर सकते हैं। प्रिंट प्रीव्यू अगर आपको देखना है तो प्रिंट पे क्लिक कीजिए, करेंट पे एंड then preview पे एफ फोर प्रेस करेंगे तो यहाँ देखिए आपका इनवॉइस जूम हो जाएगा। इस तरीके से आप प्रिंट प्रीव्यू देख सकते हैं। तो यहाँ पे कॉस्मेटिक प्रोडक्ट के लिए कंपनी कैसे क्रिएट करना है, कैसे लेजर, स्टॉक्स, बायर्स के लेजर, सप्लायर्स के लेजर कैसे क्रिएट करना है, उसके बाद कैसे आप परचेस करेंगे, कैसे आप सेल करेंगे, ये हमने अब तक देखा। अब मैं आपको शो करती हूँ, चलिए बैलेंस शीट को एनालाइज करते हैं। तो बैलेंस शीट ओपन कर लेंगे। करेंट लायबिलिटीज़ में जब आप एंटर प्रेस करेंगे तो सन्ड्री क्रेडिटर्स में जिन जिन से आपने परचेस किया है वो शो होगा। ड्यूटीज़ एंड टैक्सेस में आप देखेंगे, एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ देखिए डेबिट साइड में इनपुट एंड क्रेडिट साइड में आउटपुट वाली वैल्यू आपको शो होगी। यहाँ पे हमारा इनपुट ज़्यादा है, आउटपुट कम है, यानी कि हमारी टैक्स लायबिलिटी नहीं बनती है। करेंट असेट्स पे क्लिक करेंगे तो सन्ड्री डेटर्स में जिन जिन को आपने सेल किया है वो रिपोर्ट्स मिलती है। तो इस तरीके से बैलेंस शीट को आप एनालाइज कर सकते हैं। अब चलिए देख लेते हैं जीएसटी रिपोर्ट्स को एनालाइज करना। तो जीएसटीआर टू में आपको अपने परचेजेस जो होते हैं डेट चेंज कर लीजिए। तो जीएसटीआर टू में जो भी आप परचेस करेंगे तो यहाँ हमने जो परचेस किया था आप देख सकते हैं बी टू बी में हमें शो हो रहा है। इसी तरीके से G S T R one reports को आप ओपन करेंगे, जहाँ पे कि हम सेल रिपोर्ट्स को देखते हैं, डेट चेंज कर लीजिए। उसके बाद हमने एक बी टू सी को सेल किया था कैश में और एक हमने बी टू बी किया था। आप यहाँ देखेंगे मिसमैच में शो हो रहा है तो एंटर प्रेस कीजिए। यहाँ पे कोई हमने मिस्टेक किया होगा, वो मिस्टेक हमें शो हो जाएगी। तो यहाँ पे हमने पार्टी का जीएसटी नंबर फिल नहीं किया था, तो जो भी मिसमैच एंड, अ, अनकरेक्ट में शो होता है तो वहाँ पे एंटर प्रेस करके आप देखेंगे तो वहाँ पे आपको जो भी कमियाँ शो होंगी उसको आप दूर कर सकते हैं। तो यहाँ हमने जीएसटी नंबर फिल नहीं किया था, जीएसटी नंबर फिल करते ही देखिए वो एंट्री यहाँ से हट के बी टू बी के कॉलम में आ गई है। तो इस तरीके से GSTR-1 में आप सेल की रिपोर्ट्स को देखते हैं। GSTR 3B में हम देख लेते हैं जिसमें कि हमारे, हमारे आउटवर्ड सप्लाई और जो भी हमारी आईटीसी है वो हमें शो होती है। तो आप यहाँ देख सकते हैं आपको आउटवर्ड सप्लाई की शो हो रही है, एलिजिबल IT show हो रही है। इस तरीके से आप कॉस्मेटिक अकाउंटिंग को मेंटेन कर सकते हैं Tally Prime में।
डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेकआउट करना ना भूलिएगा, वहाँ मैं टैली एंड अकाउंट से रिलेटेड मैक्सिमम वीडियोस के लिंक प्रोवाइड कर दूंगी। उन सारे वीडियो को आप वॉच करके अपने अकाउंटिंग के नॉलेज को और भी ज़्यादा अच्छा कर सकते हैं, बिल्डअप कर सकते हैं Tally Prime में अकाउंटिंग में। I hope ये वीडियो आप सभी लोग के लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर हेल्पफुल रही है तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you and keep watching my videos.